बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी व्यूअर्स? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो welcome back to my YouTube channel. Viewers, आज मैं आपके सामने बना रही हूँ Bread Pizza, वो भी विदाउट ओवन के। Bread Pizza बनाने के लिए हम लेंगे मोज़रेला Cheese. ये है मेरे पास मोज़रेला Cheese, इसको हम ग्रेट कर लेते हैं। और मोज़रेला Cheese को हम कवर के अंदर ही रहने देंगे और इसको इसी तरीके से हम ग्रेट करते हैं। जैसे ये चीज़ ग्रेट कर लेंगे और ये देखें इस तरीके से। और साथ ही साथ हमारे पास ब्रेड के पीसेस हैं, ये फोर पीस हमारे पास ब्रेड के हैं। और जो इसमें वेजिटेबल्स जाएंगी वो हैं टमाटो, कैप्सिकम एंड ऑनियन। इनको छोटे छोटे क्यूब्स की शेप में हमने कटिंग करके रख लिया है। और जो स्पाइक्स जाएंगे वो बाद में मैं आपको दिखाती हूँ। ये है पैन। पैन के अंदर थोड़ा सा बटर लिया है, नॉन स्टिक पैन है इसलिए ज़्यादा बटर की ज़रूरत नहीं है। और इस पर थोड़ा सा रेड करेंगे हम अपनी ब्रेड को, जो कि पिज़्ज़ा ब्रेड हम तैयार कर रहे हैं उसके लिए थोड़ा सा हम ब्रेड को करेंगे रेड, थोड़ा सा गोल्डन से इसको कलर देंगे। एक साइड से थोड़ी सी पकती है तो फिर दूसरे साइड से इसको हम लाइट सा गोल्डन कलर देंगे। और जैसे ही इस साइड से ये गोल्डन होती है तो फिर इसको हम अपने इस पैन में से निकाल लेंगे। व्यूअर्स, आज थोड़ा सा मेरी वीडियो में प्रॉब्लम ये है कि मैं एक हाथ से ख़ुद वीडियो बना रही हूँ और दूसरे हाथ से कुकिंग कर रही हूँ, तो इसलिए इग्नोर करिएगा अगर डिस्टर्बेंस हो रही है आपको कैमरे की वजह से, थोड़ा कैमरा हिल रहा है तो इग्नोर करिएगा। और ये है मेरे पास ब्रेड एंड ये मेरे पास वेजिटेबल्स हैं जो इसके अंदर जाएंगी। तो व्यूअर्स, ऐसे ही हम वन बाय वन ब्रेड के पीस उठाएंगे और इसके ऊपर लगा रही हूँ मैं टोमेटो केचप। आप चाहें तो इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं, बट अगर पिज़्ज़ा सॉस ख़ुद बनाना चाहते हैं तो आप पैन में इस तरीके से थोड़ा सा ऑयल लेके उसमें गार्लिक का पेस्ट लेंगे, उसको थोड़ा सा फ्राई करके उसमें केचप ऐड कर दीजिएगा, उसको थोड़ा सा पकाइएगा तो हमारी पिज़्ज़ा सॉस तैयार हो जाएगी। और ये देखिए, पहले केचप इसके ऊपर लगाया, उसके बाद ये है मोज़रेला Cheese जो कि मैंने ग्रेट करके रखी हुई थी, उसको इसके ऊपर ऐड कर दिया। और साथ ही साथ इसको इसके ऊपर अब हम करते हैं ऐड वेजिटेबल्स। उसमें है ऑनियन, ऑनियन को बारीक क्यूब्स की शेप में काट के, एंड ये है टोमेटो, टोमेटो को बारीक शेप में काट के, तो साथ ही कैप्सिकम है, शिमला मिर्च, शिमला मिर्च के ऊपर ऐड करते हैं।
और अगर आपको लगता है कि चीज़ कम है तो आप चीज़ का ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो मैंने रेडी कर ली और साथ ही ये दूसरा भी पीस मैंने रेडी करके रखा हुआ है ताकि वीडियो ज़्यादा लॉन्ग ना हो सके। और जो इसके ऊपर स्पाइक्स हैंगे उनमें है ब्लैक पेपर, थोड़ी सी ब्लैक पेपर ऐड करेंगे, थोड़ा सा Salt ऐड करेंगे एंड थोड़ी सी चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। और इसकी क्वांटिटी आप अपनी मर्ज़ी से रख लीजिएगा, जितना स्पाइक्स आप पसंद करते हैं उस लिहाज से आप इसके ऊपर स्पाइक्स जो हैं वो आपने ऐड करिएगा। और यहाँ अगेन वही पैन है, उसके अंदर थोड़ा सा बटर ऐड कर रहे हैं और उसके ऊपर रख देते हैं हम दोनों स्लाइस। Bread Pizza जो हम तैयार करने जा रहे हैं वो ब्रेड हम पैन के ऊपर रखेंगे और ऊपर से कर लेंगे इसको हम कवर। और इसके अंदर जो स्टीम बनेगी उसके साथ ही चीज़ मेल्ट होगी और हमारा टेस्टी सा पिज़्ज़ा ब्रेड रेडी हो जाएगा। दो से तीन मिनट के बाद ये देखिए रेडी हो चुका था और मैंने ऊपर से कवर उतार दिया और आपके सामने है। इसको हम निकाल लेते हैं पैन में से प्लेट में। और आप मुझे बताइएगा क्या आप भी इस तरीके से बनाते हैं। नेक्स्ट इंशाल्लाह मैं आपको पिज़्ज़े की रेसिपी भी बना बना के दिखाऊंगी। और इसकी हम कर लेते हैं ऊपर से कटिंग। और मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि मैं अकेली वीडियो बनाने वाली हूँ और ख़ुद ही मैं वीडियो बना रही हूँ, खुद ही कुकिंग कर रही हूँ। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक शेयर एंड Subscribe करें और अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।